गूंज। दृढ़तापूर्वक बार बार ध्वनि परावर्तन के परिणाम स्वरूप जो ध्वनि उत्पन्न होती है, उसे गूंज कहा जाता है। गूंज तब अनुभव होती है जब परावर्तित ध्वनि तरंगें आपके कानों तक शून्य दशमलव एक सेकंड से भी कम समय में पहुँच जाती हैं। उदाहरण के लिए, एक बड़े कक्ष में जो ध्वनि उत्पन्न होगी, वह देर तक बार बार दीवारों से परावर्तित होगी, जब तक कि उसकी त्वरा घटते घटते इतनी कम हो जाएगी कि सुनी नहीं जा सके। आइए अब एक समस्या का हल करते हैं। एक व्यक्ति एक चट्टान के पास चिल्लाता है एवं पाँच सेकंड के बाद प्रतिध्वनि सुनता है। उस व्यक्ति से चट्टान की दूरी क्या है? यदि ध्वनि की गति v बराबर 300 m s की पावर माइनस एक। ध्वनि की दी गई गति v बराबर 300 m s की पावर माइनस वन है। प्रतिध्वनि सुनाई देने में लगा समय t बराबर पाँच सेकेंड। ध्वनि द्वारा तय की गई दूरी बराबर v गुणा t, अर्थात 300 ms की पावर माइनस वन गुणा पाँच एस बराबर 1500 m। पाँच सेकंड में ध्वनि को व्यक्ति और चट्टान के बीच की दूरी दो बार तय करनी पड़ेगी। अतः व्यक्ति एवं चट्टान के बीच की दूरी होगी 1500 m बटे दो बराबर 750 मीटर।